नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel SB medicine में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर Monocef 2 ग्राम injection के बारे में। इसके क्या क्या उपयोग हैं, फ़ायदे हैं, सावधानियाँ और सबको क्या क्या दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Monocef 2 gram injection Aristo company का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस होती है एक सौ उनचालीस रुपये छियानवे पैसे पर injection. इसका कंटेंट्स होता है ceftriaxone 2 ग्राम। इस injection का यूज़ आप स्पेशली डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें। ये injection आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। Monocef 2 ग्राम injection एक सेफालोस्पोरिन ग्रुप से रिलेटेड एंटीबायोटिक मेडिसिन है। इस injection का उपयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शन में किया जाता है, जैसे कि अगर आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के कारण निमोनिया या ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम्स हैं, आपको जॉइंट इन्फेक्शन हो गया है, स्किन इन्फेक्शन, बोन इन्फेक्शन है, इंट्रा एब्डोमिनल यानी पेट का इन्फेक्शन हो गया है, तब इस injection का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। इनके साथ ही अगर आपको मेनिनजाइटिस की प्रॉब्लम्स हैं, सेप्सिस हैं, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, गोनोरिया की शिकायत है, लाइम डिसीज़ है, ब्रेन इन्फेक्शन है, आपको कान का इन्फेक्शन है, नाक या गले की समस्याएं, तब भी इसका यूज़ बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। इनके साथ ही अगर आपको ब्लड इन्फेक्शन है, हार्ट इन्फेक्शन है, लंग्स इन्फेक्शन है, सुजाक और फूड पॉइजनिंग जैसी समस्याओं में भी इस injection को बहुत ही ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है, जहाँ इसके काफ़ी शानदार रिजल्ट आपको देखने को मिलते हैं। इनके साथ ही अगर आपको कोई सर्जरी हुई है या दुर्घटनावश कोई चोट या घाव हो गया है, तब उस घाव को जल्दी ठीक कर सुखाने के लिए और उस घाव को इन्फेक्शन से बचाने के लिए ये बहुत ही लाभदायक injection है। ये एक एंटीबायोटिक injection है, इस कारण इसके और भी कई मल्टीपल यूजेस होते हैं, जो कि एक्सपर्ट डॉक्टर्स अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के अनुसार इसका यूज़ कर सकते हैं। बात कर लेते हैं इसके सावधानियों के बारे में। तो अगर आपको इसके कंटेंट से एलर्जी है, आपको लीवर या किडनी डिसीज़ है, तब ऐसे में आप इसका यूज़ ना करें। साथ ही प्रेग्नेंट लेडी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर भी इसका यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर से सलाह जरूर लें, उसके बाद ही इसका यूज़ करें। ये बहुत ही पावरफुल injection है, इस कारण इसे बहुत ही रेयर केस में लगाया जाता है। तो इसका यूज़ आप ओनली हॉस्पिटल फैसिलिटी में सिर्फ डॉक्टर की देखरेख में यूज़ किया जाए इसका, तो सबसे ज़्यादा बेहतर रहेगा। जान लेते हैं इसका डोज के बारे में। तो इसे आईवी यानी इंट्रावेनस और आईएम यानी इंट्रामस्कुलर, पर ज़्यादातर इसे आईवी यानी इंट्रावेनस वो भी ड्रिप में डाल के यूज़ किया जाता है। तो आप ध्यान रखें कि स्पेशली आप हॉस्पिटल फैसिलिटी में ही और डॉक्टर की देखरेख में इसका यूज़ करें। इसे स्टील वाटर ये इसके साथ होता है और ये एक पाउडर बेस का injection है। इन दोनों को आपस में मिक्स करके यूज़ करना रहता है।
अब बात कर लेते हैं इसके होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट आपको नज़र आ सकते हैं वो है नोजिया या वॉमिटिंग होना। आप इसे आईवी करते हैं तो बहुत सी बार पेशेंट को उल्टी हो जाती है, तो ये इसका एक कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। साथ ही उसको चक्कर आना, सर दर्द होना और एलर्जिक रिएक्शन की प्रॉब्लम्स आपको नज़र आ सकती हैं। हो सकता है इन सभी साइड इफ़ेक्ट के अलावा भी आपको कोई दूसरे साइड इफ़ेक्ट नज़र आए। अगर कोई दूसरे साइड इफ़ेक्ट आपको दिखते हैं तब ऐसे में आप अपने डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको video ज़रूर पसंद आएगा। अगर video अच्छा लगा है तो इसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। Thank you.